आप इसको रखते हो, उनको इसको खाना अच्छा लगता था, इनको पता है, पढ़े लिखे लोग भारत में खेती नहीं करते, जो पढ़ लिया हो शहर जाता है, वो कुटे रखता है शहर में, हमें दूद से मतलब है जी, गाय से मतलब नहीं, भारत में आप देखो तो कम से क हमारे देश में ऐसा ही है, दुनिया में भी ऐसा ही है, भोजन और पानी के लिए कोई प्लानिंग नहीं है, हमको लगता है ऐसे ही आता रहेगा, कोई तो करेगा जी, मुझे तो नौकरी करनी है, खेती कोई और करेगा, भोजन आता रहेगा, लगता है कि नहीं लगता, कितन 300 गाय हैं यहाँ पर और गाय रखने वाले अब हैं हमारे पास 20-25 एक डिर महिने से आठ नौ लोग थे जी पहले आठ नौ लोग शहर का कोई शोचाला इसलिए नहीं बंद पड़ा होगा कि वहां साफ करने वाले लोग नहीं मिले समझ रहें आप मेरी बात कोई बिल्डिंग पिछले नहीं रूकियों कि यहाँ कुली नहीं मिला काम करने के लिए खेत बंद पड़ रहा है जी 500 किसान और रोज मर रहे है भारत में 6 लाख मर गए गिन नहीं पाओगे आप उंगली से 1-2-3-4 करते 6 लाख नहीं पहुंच पाओगे उतने लोगों ने आत्म हत्या कर लि नहीं हम भी उतने ही जिम्यदार है अगर कुछ अच्छा हो रहा है हमारी वज़ाज करता है लेकिन मुझे ज़रूरी है और वह वह बहुत कुछ और सब कुछ के बीच में भोजन अटक जाता है पैसे से health insurance आएगी health नहीं आएगा क्या बोलते हैं फूड poisoning आती है जी food नहीं आता किसी ने facebook पर डाला कि दवा है जो है न medicine is not health care it is sick care please get your basics right दवा से बीमार ठीक होते हैं स्वास्थ अच्छा नहीं होता दोनों दो चीजे हैं हैं कि नहीं दवा बीमारी लेता है नहीं पहलवान क्या करेगा दवा ले के ठीक है गाय फिर भी कट गई हमारे देश में जानते हुए कि गाय के उपर उपनिशद लिखा उसमें सारी चीजे गायों के बारे में लिखें उतना मुझे पता भी नहीं और मुझे लगता है किसी को बताने की जुरत मीं सब को पता है लेकिन priority change हो गई हम कुते की रसी पकर के गाय का दूर ने जाते हैं इसलिए गाय कट गई किसान आते हैं पूछते हैं यह गाय की जर उसको समझ में आता है हां कि न मोटर सैकल को देखे को ट्रक नहीं बोलता उसको लेकिन गाय को देखके पूछता है कि यह भैसे की गाय है हमारा विकास कितना जवर्दस्त हो रहा है रोड बन गया गाउं में दारू के दुकान आगए पिट्रोल पंप गया सारे युवक सहर आ है वो दादा जी का घर है हा की न खतम हो गया न रिलेशन और जहां भी रहेगा आप बोलना बेटा सहत का ख्याल रखना नौकरी करना लेकिन खेती नहीं करना यह बात बनती है कि आएसे की ट्रेन में बिठा दिया टिकेट वापिस लेके हैपी जर नहीं सहत का ख्याल रखन जान खेती नहीं करना दुनिया का सबसे बड़ा धंदा यह क्योंकि हर जीव को भोजन चाहिए इनसानों की छोड़ो सारे कीड़े मकोरे सब को डर्ती से ही आएगा उगाना कोई नहीं चाहता है मुझे एक्षप्रेस जीन सह लगटा है मरना सब को है मरना कोई नहीं चाहता खाना सबगए उगाना कोई नहीं चाहता धाई हजार किसान एक दिन में खेती छोर रहे हैं भारत में यह भारत की बात है खाले भोजन पूरी दुनिया में लोग करते हैं और पढ़े लिखे लोग नहीं करते हैं इसलिए किसान मर जाते हैं चार-पांच दिन पहले एक बिल पोस्ट किया था फेस्बुक पर किसी ने दो हजार किलो अनार होगाया किसान ने शहर गया बेचने के लिए और वापिस लेके कितना रुपया पता है तीन रुपया असी पैसे किलो कितने का हुआ हो गेट यूर मेथमेटिक्स राइट तीन रुपया असी पैसे लेके वह जहर की पूर्या नहीं खरीद लेगा क्या और हम जो पढ़े लिखे लोग है जो बीच बीच में अंग्रीजी घूसर देते हैं हिंदी में जिन्होंने अमेरिका देखिया गूग वो नौकरी करने में बिजी हैं वो खेती नहीं करते हैं helping someone else having a business we call ourselves settled पैसे कोई और कमाता है ना नींद खाली मेरी खराब होती है घर में लोग समझते है बेटे की नौकरी है जपान में रहता है एंगलेंड में रहता है बैंगलोर में रहता है पूछना उसको मंडे को घर ज सुनते हमको लगता है suicide है pesticide है गरीभी है भुक में हजार तरह के विशेशन आते हैं दिमाग में तो खाना छोड़ दो ना केती सज में tough काम है and for that matter nothing is easy also in this world in this life stop eating then नहीं होगा खाना बंद कैसे कर सकते हैं उगाना बंद कर दिया हमने हमको लगता है मौल से भोजन आ एक रजगास का महंगी क्यों नहीं होगी एक प्याज उगाके तो देखो बता चलेगा एक फिमाजधाने में कितना लगता है अना हम इसा नहीं करते तीन लाइप खाते हैं प्लास्टिक में बांते हैं फैकते हैं उसको ऐसे जेसे चांद पे चला गया वह फर्मेंट होता है मिथेन बनता है, उसे कैंसर फैलता है, हमको लगता है, मैं अच्छा आदमी हूँ, जारो देना तो मोदी का काम है, सुक्ष बारत अभी हैं चला है, इतने निकम्मेपन की तरह हम लोग बढ़ते जा रहे हैं, मुझे इसा लगता है, माफ कीजेगा, मैं थोड़ा हार्ट बहु जिसको भगवान मान बेट हैं, वो टेकनोलोजी और साइंस, यह फैल्योर, इस अधार्वेज मैनेजमेंट, कुछ नहीं कर सकते हो, सरकार को दोस्ट देने से कच्रा नहीं कम हो जाता, सेग्रिगेशन करने से कच्रा कम नहीं होता, कम होगा क्या बताए, सेग्रिएट करने स कच्रा नहीं कम होता, यह मुझे बेवकूफी जीसा काम लगता हो, सेग्रिगेट करो, उसी डेकी ट्रक में डालके, मंदूर में जाके फेक देते हैं, हाव दिलवा सर, बंगलोर इंदा था नहीं निवो, मंदूर लिता हैं, विसा को देला, एक बाजो में गाउं है, पूर और उससे टमाटर घर में उगा सकते हैं, जो देदी बोल ले थी, परमकल्चर की बात हमने वह ही किया, पत्थरों पे बिना खुदाय किये उगा दिया, बिना बोर्विल डाले उगा दिया, जो भी करनाटक में उग सकता है सबजी और फलसारे आ रहे हैं, अच्छे से आ रह है, कि agriculture is not a rocket science, अगर आपको खाना है तो उगाना पड़ेगा, आपको नहीं तो बच्चे को जरूर करना पड़ेगा, क्योंकि 2012 से गेहूं का उत्पादन पूरी दुनिया में कम होना शुरू हो गया, और वो बोलते हैं, no matter what, it's not going to come up, अब बढ़ने वाला नहीं है, जन लिखा नहीं है, वो शहर जाके किसी अपने क्या, collector office में जाके बात ही नहीं कर सकता है, कि सरकार ने कितनी subsidy दी, बात कर सकता है क्या हो, वो शरीर से अस्वस्थ है और सिक्षा से अस्वस्थ है, वो भी असिक्षित आदमी है, जो जो दस्वी class pass करते करते, fail हो गया वो, वो कि शहर आ गया, जो पहले धके में पास किया, वो तो आहीं जाता है, शहर से महानगर, महानगर से on-site, on-site वाला बोलता है, let's go to Mars, there's nothing left on planet Earth, and it's one way road, no one comes back, कोई आता है क्या वापिस, किसी का बेटा 15-20 साल बाद आया क्या, शहर से वापिस बताहिए आप, खाएगा खाक, है देखने आये, ग्यान लेने आये, पेड़ गिनने आये, मजे करने आये, ये लूठने की जगा, गुरुज ने बना के रख दिया, वो लेके नहीं जाएंगे, and for that matter, no one of us will take everything back, जो भी हमने दुनिया में फहला है माया, लेके तो नहीं जाएंगे, ऐसा रख दिया, दुष्चक्र है इसके पीछे, खडियंद्र, गाय जहां ज़्यादा है वही पानी का लेघल है, तीन हजार फीट चला गया में फानी, यहां पर पानी, तीस फीट से तीन हजार फीट, चालिस साल में चला गया, हमें लगता है, मौल से पानी आ जाएगा, मौल से भोजन आ लगता है कि नहीं लगता देखा आपने किचन में भोजन किया ना खाना खाया आपने आश्रम में परसाद लिया थाली दोया ना तो थाली में साबुन लगा रहे दे तो नल खुला था एटिचूड हजारों लोग खाते यह आश्रम की बात नहीं है यह हमारा आपका सब का बा मौल में महंगाने पड़ता, ठेले बाले पास महंगा पड़ता, पड़ता एक नहीं पड़ता, 100 का 125 मौल वाले को देखे आते हैं, just because it is freeze, we feel it is fresh, हां की न, freezer में रखा है, जब तक बिकेगा नहीं, वो हटाएगा नहीं, he knows how to maintain that, self-life, GM food बेच देते हैं, थेले बाले के पास नहीं है, बेचारे के पास freezer, थोड़ा गंदा दिखता है, सब जी हमको लगता है, ये खरिद ना ने ची, ये पैसे से इसकी जान बच जागे, ये पैसा भारत में रहेगा, why should I do that, तभी मरता है आदमी, तभी मरता है, पचास लाख से ज़्यादा लोग साल में एक बार, I mean हर साल दुनिया में भूख से मर जाते हैं, कभी उस भूख के इसमें रहे आपने, दो-चार दिन बिताया है, उस तड़त में लोग मर जाते हैं, बंगलादेश में 80% मैल निट्रिशन है, मतलब भोजन नहीं मिलता, अमेरिका में 80% क्या बोलते हैं, ओवर निट्रिशन है, जो बोलो, खाते-खाते विमारे, ओभी समझ रहे हैं, और ये किसी एक आदमी की वज़े से नहीं, हमारा सबका योग, परहे लिखे लोग का ज्यादा योगदान है बिगारने में, गुरु जी बोलते हैं, अच्छे लोग की वज़े से दुनिया में ज्यादा परिशानी हो गए, उनका कोई नेटवर्क ने, बाज मेरा हेल्थ इंसरेंस, मेरा बस, सब कुछ मेरा, वहीं खतम होता है, वहीं शुरू होता है, ऐसे जब महापुरुषा आते धरती पर, तो जोडने का काम करते हैं, हम उनको गालियां देते हैं, भारत में बड़ा एक फैशन चला है, बाबाओं को गाली देना, खास करके हमार किया नहीं रहे अब, अब हम विकास कर रहे हैं, है न, गोबर लग जाता है, हाथ में तो चिला नहीं लग दे लोग है, यहां पर, वर इस दे हैंड़ वाश, यह हमारा विकास, देखिए आपको क्या करना है, प्लास्टिक ऐसे ही उड़ाना है, जिससे कैंसर फैलता है, इस प्लास्टिक, जिससे काफ लेदर करके ब्रांड आता है, थैंक गोड हमने देखा नहीं, I don't want to see that also, हमें लगता है कि पेड़ से आते हैं चम्रे, कंजूमर बेस्ट एकोनमी, है की नहीं है, you create the demand and supply comes, मिलता है कि नहीं मिलता, मोबाइल पड़ोसी के घर में थोड़े बनता है, किसी और कंट्री में बनता है, तीसरे दिन आपके घर आ जाता है, उनलाइन, बकरीद में बकड़ा मिल दा था, फिलिप कार्ट तो है, उनलाइ प्लास्टिक में रहा है, यहीं अमृत है, प्लास्टिक में रह पोके आए, आएसो सर्टिफिकेशन है, लगता है कि नहीं लगता है हमको इसलिए आज हाल यह है देखिए आपको क्या करना पिछले महीने इसी तारिक को 31 जुला को गुरुजी ने अंतराष्ट्य पर्यावरन दीवश मनाया आपको पता है आर्ट अफ लिविंग ने मनाया बोला गुरुजी ने बोला पेड नहीं लगाने के हजार रीजन है क्या क्या जगह नहीं है टाइम नहीं है पेड मिलते कहा है पानी कौन देगा लगाने के लिए मैं रेडी हो पानी कौन देगा बकड़ी खा जाएगी हजार स्टूपिड री प्रिक हाग से नहमापने इदिन दिन में